स्पिस प्रॉपर्टीज में आपका स्वागत है आपको आपकी प्रॉपर्टी बेचनी हो किराये पे बाड़े पे देनी हो या नई प्रॉपर्टी खरीदनी हो हर बार आपको दलाली कमिशन देना पड़ता है या न्यूस पेपर में आपको पैसे खर्च करके एड़ दिनी पड़ती है आप हमारी स्पिस प्रॉपर्टी साहता से एक रुपया खर्च किये बीना आप आपकी प्रॉपर्टी बेच सकते हो आप आपकी प्रॉपर्टी किराये पे बाड़े पे दे सकते हो आप नई करना और इस वीडियो के नीचे comment box में type करके post करना है और आपको न्यूजपेपर में ad के लिए पैसे देने पड़ते हैं आपको यहां पर एक भी रूपया पैसा देना नहीं है इसलिए आपको detail जानकारी देने आपकी प्रॉपर्टी आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या हो सकती है आपकी प्रॉपर्टी की विशेष्टा क्या है आपकी प्रॉपर्टी खरीदने वाला आपकी प्रॉपर्टी किराये पे लेने वाला उसका फायदा क्या हो सकता है इसकी डिटेल जानकारी आपको प्रॉपर् create करना है और post करना है हमारे website पर शहर के जितने भी जो लोग जिनको नई property खरीदनी होती है या किराये पे लेनी होती है भाड़े पे लेनी होती है और उनकी demand उनका नाम हमारे website पर register करते हैं हम आपकी जो post यहां वीडियो के नीचे जो comment box में आपकी जो post है वो post हम sms के जरीए whatsapp के जरीए email के जरीए facebook के जरीए उन सभी तक हम बेचते हैं वो लोग आपसे contact करेंगे उनसे आप deal कर सकते हो उनसे आप कुछ adjust कर सकते हो और आपकी property आप भाड़े पे दे सकते हो किराये पे दे सकते हो या आप उसे उनसे बेच सकते हो इसके लिए आपक देनी की जरुरत नहीं पड़े नया मकान फ्लैट खरीदना हो या भाड़े पे लेना हो किराये पे लेना हो तो भी आपको commission दलाली देनी पड़ती है अगर आपको नया फ्लैट प्लाट या नई जमीन नई खेती नया फार्म हाउस या कुछ भी खरीदना है शॉप गोडान कुछ खरीदना है तो आपकी डिमांड आपको इस वीडियो की नीचे comment box में आप क्या खरीदना चाहते हैं आपका budget क्या है आपका नाम आपका mobile नंबर आपका address आपका email address आप सभी आपको इस वीडियो की नीचे comment box में आपको type करके post करना है हर रोज हम आपको sms emails whatsapp facebook के जरि आपको जो भी property अच्छी लगेगी आपको जो भी property फायदे में लगेगी ऐसी property आप खरीद सकेंगे उन लोगों को जो बेचने वाले हैं जो property owners होते हैं उन से आप directly contact कर सकोगे इसके लिए आपको किसी को एक रुपई की दलाली देने की ज़ूरत नहीं पड़े